हेलो फ्रेंड्स बहुत-बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में फ्रेंड्स इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ग्रामर के एक बहुत है यह इसका रिमेनिंग पार्ट हम नेक्स वीडियो में देखेंगे यह टॉपिक काफी कॉमन है और काफी इंपोर्टेंट है सभी बेंकिंग और सभी एक्जाम के लिए तो इसके कॉंसेप्स को हम समझेंगे और सारे रूल्स हम इस वीडियो में पढ़ेंगे तो चलिए शु में बार्व सिन्गुलर है तो और इधी सब्जेक टूरल होगा तो बर भी प्लूरल ही होगी यह सिंपल से रूल है इसका अ लेकिन काफी सारे कॉंसेप्स है इसके यह ह्याहां पर सक्षरणे तो यहां पर राम और श्याम गो तो यहां पर देख सकते हैं, तो यह दोनों ही सेंटेंस करेक्ट है, यह सिंपल कॉंसेप्ट है, और यहां से हम कुछ रूल्स पढ़ेंगे, जैसे, a past tense in the principle clause should be followed by a past tense in the subordinate clause, इसको समझने से पहले, आप clause को समझे, clause क्या होता है, जैसे एक sentence है, और उसमें दो पार्थ है, जैसे यह वाला sentence देखिया आप, she hinted, ठीक है, तो इसमें यह subject है, और यह verb है, तो यह एक पार्थ हो गया, और दूसरे पार्ट में देखिए she एक subject है और ये बर्वे ये दूसरा पार्ट हो गया लेकिन ये जो पार्ट है ये that से सुरू हो रहा है ठीक है ये वाला पार्ट complete है she hinted मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि she hinted लेकिन ये वाला पार जो that से सुरू हो रहा है है उसको मैं independently नहीं बोल सकता इसलिए वो subordinate clause है मतलब इस वारे clause पर depend है ये है main clause और ये है subordinate clause तो रूल का मतलब ये है कि यदि principal clause जैसे इसमें she hinted है ठीक है तो principal clause यदि past tense में है तो subordinate clause भी past tense में होगा अब इसमें यहाँ पर hinted लेखा हुआ है और यहाँ पर wants लेखा हुआ है तो यहाँ पर hinted है past tense में और यहाँ पर wanted है past tense में तो नीचे वाला sentence जो है यह correct है इसके base पर काफी question आते हैं और यहां पर आप देखें ये भी sentence इसमें will लगा है तो यहां पर will का आपको past tense करना होगा will का would करना हो क्योंकि यहां पर यह past और इसका एक rule यह है यह second वाला rule यहां पर लखा हुआ है यह है इसका second rule when the subordinate clause expresses a universal truth a quotation or a fact it must be in the present tense. यदि subordinate clause universal truth को express करता है quotation को express करता है या किसी fact को express करता है तो उसको हम present tense में ही रखेंगे क्योंकि present tense पर रखने का मतलब यह है कि वो चीज हमेशा true है हमेशा सही है चाहे उसको आप present में बोले चाहे आप past में बोले जैसे एक यह example देखिए कि पानी 100 degree celsius पर उवलता है तो इस sentence को यदि आप past में बोले या present में बोले वो जो fact है वो change नहीं होगा जो reality है वो change नहीं होगी tense के साब से तो इसलिए इसको आप present simple tense में ही लिखेंगे जैसे यह हम पर देखिए यह sentence he said that water he said that water boils at 100 degree celsius तो यहां पर यह sentence correct है हाला कि इसमें यह past tense है principle clause में said और यह present tense है लेकिन फिर भी यह correct इसलिए है क्योंकि इसमें हम universal truth की या fact की बात कर रहे हैं ठीक ऐसे ही यह वाला sentence है देखिए इसमें इसमें false होगा यहां पर तो यह sentence is correct है और इसमें honesty is the best policy quotation है तो यह सही होगा यह was गलत होगा इसमें ठीक है तो simple concept है और when the principle clause is in the past tense and the subordinate clause is introduced by then subordinate clause may be in the present tense और past tense यानि subordinate clause यदि dance introduce हो रहा है तो उसको आप present या past दोनों में ही लिख सकते हैं और दोनों में ही वो correct माना जाएगा जिसे यहां पर देखिए he liked you better than he liked me और he likes me यह दोनों ही sentence correct है और यह बहुत ही अच्छा concept है काफी important है यह यह भी आप पर सकते हैं यह भी दोनों clause present में है या future में है तो subordinate clause आप किसी भी टेंस में लिखेंगे तो वो correct आपका माना जाएगा यह भी एक काफी important concept है जैसे यहां पर यह सारे sentence correct है यदि principal clause past में प्रिंसिपल clause present में या future में होगा present या future में होगा तो उसके बाद subordinate clause आप किसी भी टेंस में लिख सकते हैं सारे sentence आपके correct माने जाएगे एक रूल यह है कि दो noun है और अलग-लग noun है वो end से जुड़ी है तो definitely वो plural होंगी और singular नहीं होंगी जैसे computer और telecommunication यह दोनों अलग-लग subject है तो इसलिए यहां पर हम have बोलेंगे है से यह गलत हो जाएगा नीचे वाला sentence correct है और यहां पर आप देखे यह भी काफी important concept है यदि दो noun है जैसे principle है और teacher है यदि दोनों से आएगा कि एक ही व्यक्ति के पास दो पूस्ट है एक ही व्यक्ति दो पूस्ट को hold करता है तो इसको हम singular वर उसके लिए हम use करेंगे यहां पर यह sentences दी है दा principle and teacher मतलब यह एक ही व्यक्ति है और एक ही व्यक्ति प्रिंसिपल भी है और teacher हो जाएगा तो इस तरीके से आपको यह concept को समझना है आगे हम देखते हैं कि इस टू सब्जेक्ट टोगेदर express a single idea the word is in the singular यदि दो सब्जेक्ट है और लेकिन वो किसी single idea को express करते हैं या किसी एक ही चीज को इंडिकेट करते हैं तो इसको हम singular में ही लखेंगे जैसे यहां पर आप लिखाए bread and butter are essential for one's life ठीक है हाला कि bread and butter दो अलगलग commodity है दो अलगलग item है लेकिन यहां पर हम उसको किस तरीके से यूज कर रहा है यहां पर हम उसको commodity की तरह यूज ना करते हुए यहां पर हम उसके थुरू दिखा रहे हैं कि bread and butter का मतलब है रोजी रोटी या livelihood ठीक है या पेशा कमाने का तरीका या आपका profession या आपका पेशा उसको हम बोलते हैं bread and butter तो लाइबली हुड जो हुआ वो singular हुआ bread and butter का यहां पर मतलब है कि हम पेशा किसी व्यक्ति के पेशे की बात कर रहे हैं उसके profession की बात कर रहे हैं या किसी livelihood की बात कर रहे हैं तो इसलिए bread and butter हाला कि दो community दो commodity हैं लेकिन उसके बाब जूद भी हम इसको singular में यहां पर लेंगे क्योंकि इसका meaning यहां पर अलग तरीके से हम use कर रहे हैं तो यहां पर bread and butter is essential for one's life ठीक है यदि आप इसको commodity की तरह लेते हैं bread and butter are essential for one's life तो इसका मतलब तो यह होगा कि bread and butter को खाना एक व्यक्ति के लिए जरूरी है life को चलाने के लिए जबकि ऐसा नहीं है वो यदि bread and butter नहीं भी खाएगा तो उसकी life चलती रहेगी ठीक है तो bread and butter का यहां पर मतलब है कि हम livelihood की बात कर रहे हैं और यह वाला जो नीचे वाला sentence है यह आपा सही है every जो होता है वो singular होता है और उसके बाद जो noun आएगी वो singular में ही आएगी क्योंकि every का मतलब होता है प्रतेक देखिए इसमें एक लगा हुआ है प्रतेक मतलब एक ठीक है तो चुकि यह एक है इसलिए इसको हम singular में यूज़ करेंगी every man यह singular है वो man singular है अब यहां पर आर है और यह भी singular है ठीक है तो इसके बाद ध्यान रखिए every के बाद subject भी singular में होगा और word भी singular में होगी और यह वाला sentence देखिए इधर मनोज और रमेश ठीक है यदि दो singular noun इधर या और से जुड़ी है तो वो दोनों singular में use होंगी इधर मनोज और रमेश has the key to this problem क्योंकि इध और और से जब दो singular noun जुड़ी होती है तो इसका मतलब है कि हम एक बार में एक ही वक्ति को ले रहे हैं या तो मनोज को ले रहे हैं या रमेश को ले रहे हैं तो इसलिए यहां पर singular noun का use होगा लेकिन यदि singular और plural दो नाउन जुड़ी है जैसे एक है यहां पर परहस्त एक का नाम है और एक है उसके friends, तो एक noun ही singular, यानि परहस्त singular हुआ, और his friends जो हुआ, वो plural हुआ, तो इस तरह के sentences में हम क्या करते हैं, इस तरह के sentences में दो rule में आपको बताऊंगा, एक तो rule ये है कि singular हमेशा पहले आएगा, plural हमेशा बाद में आएगा, और plural subject के बाद plural noun का ही प्र हस्त, nor his friends, were present at the party, ये sentence सही है, पहले हम singular को लिखेंगे हमेशा, पहले plural नहीं आएगा, पहले singular लिखेंगे, उसके बाद plural लिखेंगे, और plural subject के according, फिर plural verb हम लिखेंगे, तो ये sentence आपका नीचे बाला correct है, आगे हम देखते हैं, यदि दो subject, two or more subject of different persons, connected by or, nor, either, or, neither, nor, verb agrees to the subject nearest to it, इसका मतलब क्या है कि, जैसे ये दो person है, she एक अलग person है, और I एक अलग person है, ठीक है, आई को वैसे हम plural मानते हैं, she को हम singular मानते हैं, तो यहाँ पर यो verb आएगी, वो इसके पास वाला जो subject होगा, उसके according आएगी, ठीक है, जैसे इस sentence में, she भी लिखा है, और I भी लिखा है, लेकिन verb जो है, वो I के according आएगी, क्योंकि I जो है, वो will के पास में है, आप I के साफसे shell आना चाहिए यहाँ पर, तो इसलिए ये sentence गलत है, यहाँ पर I के साफसे shell आ रहा है, तो ये sentence आपका सही है, तो इसको या तो आप इस तरीके से लिखिए, या फिर इस तरीके से लिखिए, इदर she will, तो C के साथ यहाँ पर will सही है, और यहाँ पर I के साथ shall सही है, तो या तो आप इस तरीके से लिखिए sentence को, या फिर इस तरीके से लिखिए, ये नीचे वाले दोनों sentence correct है, और उपर वाला गलत है क्योंकि यहां पर I के साथ यह जो will लगा है, यह नहीं आएगा, यहां पर I के साथ क्या आएगा, shall, अब neither Ram nor Ria has done his, her, their work, यह भी काफी confusing sentence है, इसमें हम जो verb लगाएंगे, वो pass वाला जो subject है, उसके according लगाएंगे, तो यहां पर his, her और their के pass में कौन सा है, Ria pass में है, तो Ria ए आपका answer होगा, वो होगा, her, ठीक है, neither Ram nor Ria has done her work, यह sentence आपका सही है, error of proximity, यह क्या है, proximity का मतलब होता है, closeness या nearness, ठीक है, तो real subject आपको लेना है, जैसे यहां पर आप देखिए, the homework of many students is incomplete, तो यहां पर जो real subject है, वो students नहीं है, जो real subject है, वो homework है, जो की singular है, तो इसलिए, homework according, यहां पर जो बर्ब आईगी, वो आपकी आईगी, singular, तो इसलिए, नीचे वाला जो sentence है, यह इसमें, correct है, आगे हम देखते है, word joint to a singular subject by, देखिए, यह काफी सारे word मैंने, दिये हैं, यहां पर, as well as, along with, in addition to, with, तो इनके बाद यदि दो subject जुड़े है हैं, तो बर्ब जो आईगी, वो पहले वाले subject के according आईगी, मतलब इनसे पहले जो subject दिया है, उनसे, उनके according आईगी, जैसे यहां पर, guru और disciples, इसको हम disciple नहीं पढ़ेंगे, इसको हम disciple पढ़ते हैं, disciple का मतलब होता है, चेला या सिशे, तो as well as in addition to, along with, to, with, together with, यहां पर जितने भी मैंने word दिये हैं, like, unlike, इनसे दी दो noun जुड़े हैं, तो जो बर्ब आईगी, वो पहले वाले noun के according आईगी, यहां पर guru जो है, वो singular है, तो इसलिए singular noun आईगी यहां पर, और नीचे वाला जो sentence है, यह आपका सही यहां पर माना जाएगा, काफी important है, यह जो concept है, यह काफी important है, और यह word यहां पर, काफी सारे word मैंने दिये हैं, यह banking के लिए भी काफी useful है, और SSC के लिए भी काफी useful है, आप यहां पर देखिए आप, either, neither, each, everyone, यह सारे singular है, either, neither, each, और every, everyone, और यहां पर many a, many plural है, लेकिन many a singular है, ठीक है जैसे यहां पर दिया है, many a man have, यह गलत है, many a लगा है, तो man आएगा यहां पर, लेकिन man singular है, तो उसके बाद यहां पर has आएगा, many a man has, यह sentence सही है, नीचे वाला इसमें, ठीक है, तो आपको concepts को समझना है, आपको रटना नहीं है, किसी भी चीज़ को concept को समझना है, concept को आ amount, quantity और amount, जितने भी होते हैं, वो सारे singular होते हैं, जैसे 5 hours, are too short a time to judge one's personality, मतलब 5 घंटे का जो समय है, वो किसी व्यक्ति के personality को चेक करने के लिए बहुत कम है, तो 5 घंटे का जो समय है, वो एक, वो एक quantity या एक amount है, ठीक है, जैसे यहां पर लगा है, a time, तो a time का मतलब है कि इसको हमको singular में लेना चाहिए, 5 hours अपने आप में plural है, लेकिन वो अपने आप में 5 hours मिला के एक quantity बन जाती है, एक amount बन जाता है, तो इसलिए यहां पर आपको singular में इसको लिखना पड़ेगा, 5 hours is यहां पर आपको लिखना होगा, और यह sentence आपका सही हो जाएगा, आगे हम देखते हैं, my friend, philosopher and guide have come, यह काफी important sentence है, कि मेरा friend और मेरा philosopher और मेरा guide यहां पर आचुका है, मतलब एक ही व्यक्ति के लिए हम बोल रहे हैं कि एक ही मेरा जो friend है, वो philosopher भी और guide भी है मेरा, यह अलग लग व्यक्ति नहीं है, एक ही व्यक्ति, friend भी है, philosopher भी है और guide भी है, तो slow and steady win the race, गलत क्यों है यह sentence, इसलिए गलत है, क्योंकि यह slow and steady जो हम adjective phrase यूज कर रहे हैं, यह एक व्यक्ति के लिए यूज कर रहे हैं, एक एसा व्यक्ति जो धीमे तो चलता है, लेकिन मजबूती से चलता है, वो आखरी में race को जीच जाता है, ठीक है, तो slow and steady हम एक व्यक् sentence है, यह आपका correct sentence है, अब इसमाँ देखे, fish and chips is my favorite dish, तो यहाँ पर हमने is को लगाया, इसलिए लगाया है, क्योंकि fish और chips मिला के एक dish का नाम है, एक खाने की चीज का नाम है, हलाकि यह दो अलग-अलग चीज़े हैं, लेकिन यह दोनों मिल के एक dish बना देती है, तो fish and chips is my favorite dish, ठीक है, तो इस तरी के से इसको आपको use करना है, अब यहाँ पर देखिए, poverty and misery comes together, comes together इसके गलत है, क्योंकि poverty एक अलग चीज़े है, और misery एक अलग चीज़े, poverty का मतलब है गरीबी और misery का मतलब है, बहुती बुरी हालत, बहुरी बहुती आपकी जिसको हम बोलते हैं, दुर्दधा, तो poverty and misery come together, इस तरी कैसे इस सही होगा, क्योंकि यह दो अलग अलग नाउन है, यह एक ही नहीं है, my father unlike my uncles, unlike से जुड़ा है, father और uncle unlike से जुड़ा है, तो इसमें जो बर्व आएगी वो father के साब से आएगी, ठीक है, इसके साब, unlike के पहले जो word आएगा, उसके स से आएगी, तो यहाँ पर father singular है, तो इसलिए यहाँ पर हम इसका प्रियोग करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पर, आगे हम देखते हैं, a white and black cow was grazing in the ground, अब देखिए एक ही cow है, और वो एक ही cow है, इसलिए उसको हमने singular में लिखा है, और एक ही cow है, लेकिन इसके दो color है, white ब्लैक कलर की है वो गाय, a white and black cow का मतलब है कि एक ही cow है, एक ही cow है, एक ही cow है, दो color में है वो आदी वो काली है और आदी वो सफेद है, चुकि यहाँ पर a एक ही बार लगा है, इसलिए इससे indicate होगा, कि गाय एक ही है, लेकिन वो दो color की गाय है, तो इसलिए इसमें हम क्या लगाएंगे इसमें हम वाज लगाएंगे तो वाज यहां पर यह सही है अब यहां पर देखिए एवाइट एंड ब्लैक काउ ठीक है अब यहां पर दो बर लगा एक यहां पर और एक यहां पर इसका मतलब यह दो गाया है अलगला कलर की तो यहां पर यह वर जो है वो आपका सही है तो इस तरीके से आपको concept को समझना है concept का आप समझेंगे तो आप कभी भी मात नहीं खाएंगे अब आप इसमें देखिए चर्चल वोज ए great orator and a great politician of his time अब हम चर्चल के बारे में चर्चल जो है Winston Churchill उसको orator भी बोल रहे हैं और politician भी बोल रहे हैं एक ही विक्ती orator भी है और politician भी है तो इसलिए अलग लग ए ये लगाने की जरूवत नहीं है चर्चल वोज अ great orator and politician of his time काफी अच्छा sentence है ये इसमें क्या आएगा इसमें दो लोग हैं क्योंकि दा दो बार यूज हो रहा है तो इसका मतलब है कि दो लोग हम यहाँ पर count कर रहे है तो इसलिए यहाँ पर have का प्रियोग होगा have यहाँ पर आपका सही माना जाएगा has नहीं आएगा has, ram और sham, come तो यहाँ पर हम have लगाएंगे क्य़ है यहाँ पर हम लगाएंगे has क्योंकि और का मतलब है जब और से दो चीज़ें जुड़ी होती है तो उसका मतलब होता है सिंगुलर या तो राम या फिर श्याम इदर अब दा फाइब मेंबर्स इज एट फॉल्ट फाइब मेंबर्स के लिए हम इदर का प्रियोग नहीं करेंगे फाइब के लिए हम वन उफ दा का प्रियोग करेंगे और फाइब मेंबर्स आएगा और यहां पर इस आएगा यह बलकुल सही है वन के बाद जो बर्ब आती है वो सिंगुलर में आती है यह बर्ब सिंगुलर में है यहां पर दी है लेकिन subject प्लूरल में आता है, जैसे यहां पर members दिया है, यह प्लूरल में है, तो यह भी काफी important sentence है, बोथ के बाद हम not नहीं लगाते, बोथ के बाद हम neither लगाते हैं, मतलब बोथ के साथ not का प्रयोग नहीं होता, ठीक है, यह बोथ के साथ यहां पर not का प्रयोग हुआ है, यह गलत है, neither of them हम लगाएंगे, neither of them took the exam, तो यह sentence सही है, काफी important concept है यह, जितने भी बीमारियां होती है, disease, sports और subjects, भले ही उनके बाद ऐस लगाओ, वो singular में मानी जाती हैं, क्योंकि वो एक ही subject होता है, जैसे physics हुआ, statistics हुआ, कोई सा भी subject हुआ, economics हुआ, तो यह सारे आपके singular में ही लिखे जाते हैं, लेकि तो वो आपका plural माना जाएगा, जैसे यहां पर आप देखिए, statistics is a difficult subject, यह sentence सही है, क्योंकि as a subject हम यहां पर इसको indicate कर रहे हैं, और यहां पर हम इसको data के sense में, आंकड़े के sense में, यूज कर रहे हैं, तो इसलिए यहां पर इसका have का प्रियोग जो हुआ है, वो सही हुआ, यह दोनों sentence correct है, इसके बाद आगे हम देखते हैं, the appeal of the victims for the transfer of the cases related to rights to some other states, अब इसमें क्या आएगा, इसमें जो real subject है, वो क्या है, इसमें real subject आपका appeal है, ठीक है, appeal singular है, तो इसलिए इसमें हम has का प्रियोग करेंगे, have का नहीं, यह काफी important sentence है, particularly banking exam के लिए, क्योंकि उसमें इसी तरीके के lengthy sentence आते है, the audience have taken seats, अब चुकि यहाँ पर seats आ रहा है, और seats countable होती है, और कई सारी होती है, तो इसलिए हम यहाँ पर लगाएंगे, there, और यहाँ पर हमने, the jury has given its verdict, यह सही है, क्योंकि पूरी jury ने मिलकर एक verdict दिया है, एक नियाए दिया है, तो इसलिए sentence सही ह है, यहाँ पर हम divide की बात कर रहे है, divide का मतलब कि काफी सारे members है, तो इसलिए यहाँ पर हम its नहीं लगाएंगे, यहाँ पर हम लगाएंगे there, और यह नीचे वारा sentence आपका सही है, यहाँ पर हम देखते है, 100 rupees is in my pocket, यह sentence सही है, ठीक है, यह sentence सही क्यों है, क्योंकि यहाँ प हम संख्या की बात कर रहे है, कि 100 rupees को बाटा जाना है students में, ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह प्लूरल का use होगा, यह काफी important sentences मैंने लिए है, 5000, 5 के बाद 1000 में यह नहीं लगेगा, यह सही है, रूपीज यहाँ पर सही है, 5000 rupees is a handsome amount, यह sentence सही है, इस 5000 की रकम की हम बात कर रहे है, 5000 का जो amount है, वो एक handsome amount है, तो इसलिए यह sentence यहाँ पर आप सही है, 5000 rupees have been spent on different useful commodities, तो यहाँ पर भी हम इसको 5000 rupees have been spent का मतलब है कि 100 rupees किसी पर spend किये, फिर 200 किसी और पर spend किये, फिर 500 किसी और पर spend किये, तो इसको हम अलग अलग एक संक्तर ले रहे है तो इसलिए यह वाला sentence सही है, यहाँ पर हम have का प्रियोग करेंगे, यह वाले sentence देखिए, she is one of the noblest women that has or have lived on this earth, यहाँ पर देखिए यह that होता है, relative pronoun, इसके पहले जो noun होगी जिसको हम antecedent बोलते हैं, उसके according यह noun आएगी, तो यहाँ पर women plural है, तो यहाँ पर हम have का प्रिय पहले तो trust में as नहीं आएगा, यहाँ पर यह गलत है, यहाँ पर यह सही है, क्योंकि who से पहले plural noun लगी है, इसलिए trust यहाँ पर सही है, और यहाँ पर आई ना आते हुए, यहाँ पर आएगा दे, यह sentence काफी important है, more than one जो होता है, वो singular होता है, ठीक है, more than one man was present there, यह singular सही है sentence, great many जो होता है, या good many जो होता है, वो plural होता है, ठीक है, इसके साथ है वाता है, अब यहाँ पर देखिए, one should be followed by one only, one के बाद जब अजय सिप किस हम लगाएंगे, तो once लगाएंगे, his नहीं लगाएंगे, one must tolerate one's friend as well as one's enemy, his enemy नहीं लगाएंगे, यहाँ पर सही होगा आप का once, one of के बाद, one of के बाद जो noun या pronoun आएगा, वो plural में आएगा, जैसे them भी इसमें आप लगा सकते हैं, और voice भी लगा सकते हैं, लेकिन verb जो आएगी, वो singular में आएगी, क्योंकि verb जो जुड़ी हुई है, वो once से जुड़ी हुई है, we के बाद यदि each आता है, तो वो plural में माना जाएगा, ठीक, इसका subject जो है, वो we है, तो यह सही आपका यहां पर हो जाएगा, यह sentence सही है आपका, more than is singular, और more के बाद यदि कोई plural noun आती है, तो वो plural होगी, जैसे more than one city was in ruins, ruins का मतलब है कि बरवादी पर थी, एक से ज़्यादा city बरवादी की कगार पर थी, यह इसक singular होगा, क्योंकि one जो होता है, वो singular होता है, तो one के बाद जो subject आएका, यह singular में ही आएगा, ठीक है, और यहां पर देखिए, more cities than one, more than one city और more cities than one, तो यहां पर more लिखा है, तो more के बाद तो मैं plural होगा, और जब cities plural है, तो वर भी plural होगी, इसको इस तरीके से आप समझ सकते ह है, तो इसमें मैंने subject बर वैगरी में, इनके कुछ questions इसमें मैंने लिये हैं, और मुझे उम्मीद है आपको यह समझ में आये होंगे, आप इसको कैई वार देखिए, इस वीडियो को, definitely यह सारे concept आपको clear हो जाएंगे, किसी भी चीज को आपको रटना नहीं है, concepts को समझना ह हैं, यदि कोई भी चीज आपको समझ में नहीं आई, कोई भी confusion या doubt है, तो जरूर आप मुझे बताएं, जरूर आप अपना feedback आप इस number पर मुझे दे, यह WhatsApp नमबर भी है, मुझे आप call भी कर सकते हैं, और definitely कोई भी आपको गलती लगी हो इसमें, किसी भी word में, किसी भी spelling म हो, तो जरूर आप indicate करें, जिसका सन में, या phone के थूरू, या mail के थूरू, और definitely मैं उसको appreciate करूँगा, और English Advantage Group है यह Facebook पर, इसको भी आप जरूर जोइन करें, यहां पर मैं सारे notifications डालता हूँ, इससे भी आपको definitely help मिलेगी, so thank you very much for watching this video, thank you.